हालो दोस्तों आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल OEATS से गल्प चो में दोस्तों आप सब कैसे हैं उम्मीद करता हूँ आप सभी अच्छे होगे दोस्तों मैं आज बात करने वाला हूँ इजरायल का जो बेज़ा है उसके बारे में मैं बात करूँगा और इसमें दोस्तों डेटेल से आपको बताने वाला हूँ कि अभी इजराइल में थोड़ा प्रॉलम हुआ है जो इंडिया के लोग गहें उनके कारण प्रॉलम हुआ है तो आप इस बात का जरूर ध्यान रखे हैं कि आपके कारण प्रॉलम नहीं हो अगर आप इजराइल जा रहे हैं तो इस बात का जरूर ध्यान रखे हैं इसके बारे मैं मैं डेटेल से बात करूँगा इसमें दोस्तों बहुत सारे जो candidate हैं उनकी थोड़ी मानसिक्ता थोड़ी अलग टैप की होती है वो जब तक इंडिया में रहते हैं तब तक उनका दिमाग में ये रहता है कि हम एक बार बस चले जाएं बाहर चले जाएं इंडिया के बाहर चले जाएं जैसे इज्राइल जाने वाले जो candidate हैं सब candidate वैसे नहीं होते दोस्तों लेकिन कुछ ऐसे होते हैं जो ऐसा सोचते हैं कि बस इज्राइल एक बार चले जाएं उसके बाद में इज्राइल हमारा हो जाएगा ऐसा वो सोच के बैठे होते हैं और इज्राइल जाने के बाद में वो अपना रूप रंग जो होता है वो चेंज कर लेते हैं आप समझ रहे होंगे मैं क्या बोलना चाह रहा हूं वो अपना रूप रंग चेंज कर लेते हैं रूप रंग चेंज करने का मतलब यह इसा होता है कि यहाँ पर जब तक रहते हैं तब तक तो रोते रहते हैं कि भाई मेरा काम हो जाए एक बर मेरा काम हो जाए एक बर भीजा लग जाए और एक बर मैं वहाँ चला जाओं उसके बाद में मैं अराम से वहाँ काम करूँगा लेकिन वहाँ पर जाने के बाद में उनकी मानसिक्ता अलग हुजाती है फिर वो ऐसे सोचते हैं कि अब मैं यहाँ पर आ गया अब हमारा कोई कुछ बिगाड नहीं सकता हम जैसे चाहें वैसे यहाँ पर कर रहेंगे जैसा चाहें वैसे यहाँ पर रहेंगे कुछ भी करेंगे कुछ भी नहीं करेंगे अपनी मर्जी रहेगी तो दोस्ते एक बात बता देता हूँ जो भी किने टेजराइल जाने वाले हैं और जो चले गए हैं दोस्त एक बात का जरूर ध्यान रखना आप इजरायल गए हो चार से पांच लाक रुपे लगा के गए हो तो ऐसे काम बिलकुल भी मत करो जिसके कारण आपको इजरायल कंट्री बैन कर दे या फिर आपको वापस रेटन भे दे क्योंकि अभी कई कैंडिडेट को वहाँ पे नोटिस मिल चुका है आपको जिसे की न्यूज मिली होगी सुचना मिली होगी उस न्यूज और सुचना में दोस्तो राजस्थान के कुछ कैंडिडेट है जो हैं उनको दोस्तो नोटिस दिया गया है इजरायल जो गॉर्मेंट है company हैं उनके द्वारा दोस्तों तो ये सबसे गलत प्रभाव पड़ेगा हमारे इंडिया के जो worker हैं उनके उपर तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए इस बात का जरूर ध्यान रखें आप 4-5 लाक रुपया लगा के गएं आप वहाँ पे कमाने के हैं ना कि आप वहाँ पे जा करके मनमर्जी करने करें दोस्त अगर ऐसा करोगे तो आपके लिए भी दिकत होने वाली है और फ्योचर में आपके जो family member हैं उनको भी problem का सामला करना पड़ेगा और इसके अलावा जो इंडिया के जो other worker उन पर क्या effect पड़ेगा यह आपको पता होना चाहिए अभी राजस्तान के जो candidate हैं उनको notice जारी किया गया है और उनका जो है एक बार notice जारी करके उनको एक बार बोल दिया गया है कि अगर आप दोबारा ऐसा कुछ करते हैं तो आपका बीजा cancel करके इंडिया भे दिया जाएगा और उसके पीछे रीजन क्या है कारण क्या वो मैं आपको बता देता हूँ दोस्तों राजस्तान के कुछ candidate के कारण थोड़ा यह problem चालू हुआ है जिनमे उन्होंने वहाँ पे जाने के बाद में उन्होंने वहाँ पे दारू पी है दारू पी करके वहाँ पे वो जैसे अपने इंडिया में देखते हूँ ना आप बड़ी-बड़ी सीटियों में कई जगह चोटी-चोटी सीटियों में भी आप देखते हूँ सियाम को कई candidate ऐसे होते हैं जो दारू पी करके इधर उदर पड़े होते हैं नाली नले में पड़े होते हैं वैसा ही सीच्वेसन वहाँ पे उन्होंने किरियट किया है और उन्होंने किरियट किया है राजस्थानी जो केंडिट हैं उनके दुवारा ये हुआ है तो दोस्ते एक बात बताओ आप वहाँ पैसे कमाने के लिए गए हो, आप वैसा काम अगर करोगे तो आपका जो पांच लाग रुपिय यहां पे आप देकर गए हो, उसका आप का जो नुकसान होगा वो तो हो गई होगा, लेकिन आप की जो सपने हैं ना, जो आप यह सोच जोच के गए हैं, कि मैंने का ड़ल लाग पर कमाना हैं वो सपने दोस्ता आपके अधारीर रह जाएंगे क्योंकि अभी आप जैसा वहाँ पे सीच्वेसन क्रेट कर रहे हो तो यह इंडिया में भी अगर आप ड्यूटी पर दारूपी के जाओगे तो वहां के आप निकाल दिया जाता है इंडिया की कमपनी से और आप विजरायल में जागर किया काम कर रहे हूँ तो आपको पता हुआ मैं किसी बात कर रहा हूँ कौन से केंजेट हैं उनको पता हुगा घर यह वीडियो अगर आप देख रहे हूँ तो थोड़ा सुधर जाना क्योंकि आप वहाँ पे पैसे कमाने के लिए गए हैं ना कि वहाँ पे आप दारू पी करके उत्बात मचाने के लिए गए हैं ऐसा गर करोगे दोस्त तो आपका नुक्सान हो गई होगा पांच लाक रुप्य तो आप लगाके गई हो और फिर आप वापस रीटन अगर जो कुछ केंडिडेट हैं मैं सब केंडिडेट की बात नहीं कर रहा राजस्तान के कुछ केंडिडेट हैं उनको वहाँ पे इजरायल की गौवर्मेंट के दवारा जो इजरायल का जो लेवरल है स्रम विभाग उनके दवारा वहाँ पे नोटिस जारी किया गया है क्योंकि वह पर इजरायल की जो गौवर्मेंट है और वहां के जोधी कारी है कंपनी के उनके द्वारा उन्होंने उनको पकड़ा है और उनको नोटी जारी कि आए कि एक बार एक गल्पी माफ कर दी जाएगी लेकिन दुबारा अगर ऐसा हुआ तो ऐसा बिल्कुल भी दोस्त नहीं करें आप अगर ऐसा करोगे तो आपका नुकसान होगा और आपके पीछे इंडिया का भी नाम खराब होगा आप क्योंकि वहां पर ना तो राजस्तानी हो ना बिहारी हो ना यूपी के हो ना रियाना के हो ना करनाटा के हो आप उनली वहां पर इंडियान हो क्योंकि कोई भी कें हैं उनको समझ के ले जा रही है ऐसा बिल्कुल भी नहीं है दोस्त तो यह सबसे बड़ा इसू अभी हुआ है तो यह मैं सोच रहा था कि आपको वीडियो के माधियम से बता दूं और आप लोग भी इस बात का ध्यान रखें आपको दोस्ते पांचे बातों का ध्यान रखना ह है पहली बात तो यह है कि आप वहां पे जा करके दारू पी करके अगर आप वहां पे बदमासी करोगे तो दोस्त आपका बीजा कैंसल करके घर बे दिया जाएगा कंपनी का कुछ नहीं बिगड़ेगा आपका बिगड़ने वाला है और इंडिया का नाम खराब होगा दूस दियानक ना एक दिन उसकी बदमासी निकल जाती है मेरी बात का बुरा मत माना लेकिन मैं किलियर बोल रहा हूं आपको बदमासी यार कितनी किस की चलिया आप सा किसी की नहीं चलिया जितने भी केंड़ेट कोई भी अगर बदमास इंडिया में भी हुआ है तो उसका कोई न कोई बाप मिल गया है यह आपको पता होगा तो इस बात का ज़रूर जहां रखें लेकिन अगर आप वहां पे कमाने के लिए गए हो तो आपको वहां पे दोस्तों बदमासी नहीं करनी है आप वहां पे रह करके चुपता काम करें अपना महने का पैसा उठाएं और अपना जो दोस्तों इसराइल कंपनी जो है आपको खाना बना के नहीं देगी आपको खाना बना के खाना पड़ेगा तो दोस्तों खाना बना के ही आपको खाना पड़ेगा अगर आप वहां पे कहते हो कि मैं खाना नहीं बनाऊंगा ये नहीं करूंगा वो नहीं करूंगा तो दोस्त इतना कोई ध्यान नहीं देता लेकिन इज्राइल कंट्री का जो सीच्वेसन है दोस्तों वह अभी भी अभी मालों की यूद अभी उसका समात नहीं हुआ हमास के साथ में तो हमास के आपको पता कि कम से कम यहां पे अपने पचास यार केंडिट को वहां पे खतम कर दिया गया हैं पचास यार जो हमास के जो फिलिफिजिनी हैं उनको मार दिया गया आपको पता है इसरहीं के त्वारा तो क्यों मार दिया गया उसके पीछी रीजिन यह है , इस्विख कम करेगा तो बिलकुल भी बरदास निकरेंगे इसलिए राजस्तानी भाईयो जो भी जा रहे हैं और जो पहुंच चुके हैं इस वीडियो का अगर आप देख रहे हो तो दोस्त आप ऐसा काम बिल्कुल भी ना करें नाम मत खराब करो अपना और अपने इंडिया का क्योंकि आप वहाँ पैसे कमाने गए हो ना कि आप अगर आप नहीं हैं तो कोई और आजाएगा और ऐसा नहीं है दोस्त के खली इंडिया के कर्मचारी उनको चाहिए यह तो दोस्त इंडिया के जो गौर्मेंट है और इज्राइल की गौर्मेंट है उसके अपने जो मित्र वैभार है उसके कारण इंडिया के कर्मचारी को ल थोड़ा वीजा का जो एगरी कल्श्र का वीजा है उसमें भी दिकत हुआ था एगरी कल्चर में जो भी चाने पहले गये थे वह वहाँ पर जाने के बाद में खरी बली हो गये आपको पनागा खरी बली किसको बोलते हैं यानि जैसे कंपनी में गए गए 10 दिन-5 दिन काम किया और वहां से फिर वह भाग गए, तो उसको बोलते हैं खली बली होना, तो ऐसा काम करने के कारण, वहां पे सबसे ज्यादा दिकत हुआ है, जिसके कारण एगरी कल्चर का जो बीजा है, वो आपका बंद कर दिया गया, आपको पता होगा, तो ऐसा काम बिल्कुल ना करें, ने, पता है, तो ये भी जो आपको बीजा मिल रहा है, ये भी बीजा बंद हो जाएगा, अगर ऐसा कर काम करोगे, क्योंकि एक के पुरा तलाव को गंदा कर देती है वो हाल हो जाएगा अंडिया की जो एक वरकर के गल्थी के कारण पूरे वरकर बदनाम हो करेंगे तो दुफ्फ आई होपको वीडियो अच्छी लगी हो अच्छी लगी तो लाइक करके दोस्त के साथ शेयर कर देना चनल के पर पहले बाइंड को सब्सक्राइब करके बैइल अकान को प्रेज कर लेना तक जब कर दो झाल झाल